भी किस तरीके से आसान से घरलून उसके आजमा के हम भ्लैक हैट्स से चुटकारा पास सकते हैं तो अगर फ्रेंड्स आप हमारी चैनल पे नए हैं तो प्लीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे विडियो को लाइक कर दीजिए और ॥ेिकेशिन बीमी को हीट क्रदि ताकि नए नए विडियो की नोर्टिफिकेश्जन आप तक सबसे पहले आती तो आये फ्रेंट्स शुरू करते हैं नाक और नाक के आजू आजू की जगा पे ये ब्लैकेट्स हो जाते हैं तवचा के पोर्ज में जब गंदकी और बैक्टेरिया भर जाते हैं और ऑक्सिजन सही मात्रा में नहीं मिल पाता तब ये समस्या हमको होती है तो गरेलून इसके आजमा के हम किस तरीके से इससे छुटकारा पा सकते है तो इसके लिए हमें एक पेस्ट रेडी करना है तो आएए देखते हैं फ्रेंट्स आपको इस तरीके से एक बाउल में थोड़ा सा पेस्ट ले लेना है जैसे कि आप जानते हैं कि पेस्ट में मिंट होता है जो एंटी इंफ्रमेंटरी गुण के साथ होता है अब ये पोर्स को खोल कर बैक्टेरिया को मारने में मदद करता है अब हमें इसमें मिलाना है चुटकी नमक देखिए चुटकी बर नमक मिलाना है और इससे पेस्ट रेडी कर देना है फ्रेंड्स आप जानते है जैसे कि नमक में मिनरल होते है जो हमारे तवचा की डेट स्किन को हटाने में मदद करते है और इससे हमारी तवचा साफ हो जाती है तो इस तरीके से आपको पेस्ट रेडी कर देना है इससे थोड़ी देर के लिए साइट पे रख दीजे यहाँ पे मैंने एक बाउल में थोड़ा सा गरम पानी ले लिया है अब इसमें हम नैपकिन डुबो कर जहाँ पे हमें ब्लैकेट्स हुए है वहाँ पे थोड़ी देर रहने देगे ऐसा करने से फ्रेंड्स ब्लैकेट्स सॉफ्ट हो जाएगे थोड़ी देर आपको ऐसे ही रहने देना है अब फ्रेंड्स इस रेडी कीवा हुआ हुआ पेस्ट हमें लगा देना है जहाँ पे ब्लैकेट्स हुए है वहाँ पे अच्छे से लगा देना है तो पेस में मेंड होता है तो हलकी सी आपको आँख में जहलन सी हो सकती है लेकिन इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी देखे फ्रेंड्स हमने अब यह लगा दिया है यह सूख जाने के बाद थोड़ा सा हलका पानी लेना है और उसे सर्कुलर मोशन में रब करना है हमने साफ कर लिया है अब यह बरफ का तुकड़ा लिया है और इससे हम थोड़ी देर मसाज करेगे तो इस तरीके से आपको मसाज करना है और हफते में यह ब्यूटी टिप्स आप एक बार यूज कीजिए और ब्लैक हेट से आसानी से छटका रपाईए तो हमारा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बक्स में बताईएका और इस वीडियो को अगर आपने पसंद किया तो लाइक कर दीजे शेर कर दीजे थाइंक्स फॉर वाचिंग